डियर स्टूडेंट, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल pratyogita sansar में। आज का हमारा अध्ययन विषय है population geography और इसमें हमारा अध्ययन टॉपिक है या क्वेश्चन है वो है जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत का वर्णन कीजिए अथवा जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत की समीक्षा कीजिए या जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत की मूल्यांकन कीजिए या जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत की विश्व के संदर्भ में व्याख्या कीजिए। ये सभी क्वेश्चन इसे अलग अलग टाइप से प्रस्तुत कर दिए हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इसके आंसर की ओर। सबसे पहले इसके बारे में सामान्य परिचय या प्रस्तावना का अध्ययन कर लेते हैं, इसके बाद सिद्धांत का अध्ययन करेंगे। तो जनांकिकी संक्रमण का सामान्य परिचय या प्रस्तावना। जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत किसी देश में जनसंख्या विकास का सामान्य विश्लेषण प्रस्तुत करता है, जो क्या करता है, जन्म दर और मृत्यु दर के बीच जो कालिक परिवर्तन है या समय के अनुसार परिवर्तन है या संक्रमण है उस पर आधारित है। और यह सिद्धांत स्पष्ट करता है कि दीर्घकाल में जनसंख्या का विकास किस प्रकार होता है तथा यह सिद्धांत आर्थिक एवं प्रौद्योगिकी विकास और जनसंख्या के विकास में संबंध भी स्थापित करता है। और ये हो गया इसका सामान्य परिचय या प्रस्तावना। अब हम देखते हैं जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन। जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन नोटेस्टिन महोदय ने 1945 में किया था और उन्होंने पश्चिमी यूरोपीय देशों के अनुभव का प्रयोग करके जनसंख्या की कालिक वृद्धि है या समय के अनुसार वृद्धि है उसके प्रतिरूप का सामान्यीकरण कर जन्म दर और मृत्यु दर में होने वाली जो कालानुक्रमिक या समयानुक्रमिक परिवर्तनों के आधार पर सिद्धांत का प्रतिपादन किया। इसके बाद है जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत की अवस्थाएं। तो जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत की अवस्थाएं का अध्ययन करते हैं। नोटेस्टिन और थॉमसन महोदय ने जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत की तीन अवस्थाएं मानी है, तो वहीं जो साक्ष्य महोदय है और जो त्रिवार्था महोदय है उन्होंने इसकी चार अवस्थाएं मानी है और जो ब्लैकर और पीटर महोदय हैं इन्होंने पांच अवस्थाएं के अनुसार जनांकिकी जो संक्रमण चक्र है उसका वर्णन किया है। तो सबसे पहले हम अध्ययन करते हैं नोटेस्टिन और थॉमसन महोदय के अनुसार। तो इसे कट कर देंगे क्योंकि ये थोड़ा मिस्टेक से लिखा गया है, ठीक है, जो लिखा है उसको। नोटेस्टिन और थॉमसन महोदय के अनुसार जनांकिकी संक्रमण की अवस्थाएं कौन कौन सी है इसका अध्ययन करते हैं। तो नोटेस्टिन और थॉमसन महोदय के अनुसार जनांकिकी संक्रमण की प्रथम अवस्था है जनसंख्या में उच्च वृद्धि दर की अवस्था, जिसमें क्या होता है, जन्म दर उच्च होती है। फिर सेकंड जो अवस्था है उनके अनुसार वो है जनसंख्या की वृद्धि दर में ह्रास की अवस्था, जिसमें जन्म दर में कमी के कारण वृद्धि में ह्रास होती है। फिर तीसरा अवस्था है इसमें जनसंख्या ह्रास की अवस्था, जिसमें जन्म दर पुनः स्थापन दर से नीचे होती है और मृत्यु दर निम्न स्तर पर स्थित होती है। तो ये तीन अवस्थाएं नोटेस्टिन और जनांकिकी संक्रमण के सिद्धांत पर थॉमसन महोदय ने दिया है।
अब है त्रिवार्था महोदय के अनुसार। जी टी त्रिवार्था महोदय के मत अनुसार सामान्यतः प्रत्येक स्थान पर मनुष्य प्रजनन क्रिया में समान रूप से संलग्न होता है, किंतु सांस्कृतिक दृष्टिकोण से उनके व्यवहार में एक स्थान से दूसरे स्थान में पर्याप्त भिन्नता पाई जाती है। इसी वजह से विभिन्न स्थानों में या प्रदेशों में जनांकिकी संक्रमण की अवस्थाएँ जो है अलग अलग मिलती है, क्योंकि सभी प्रदेश क्या होते हैं, किसी न किसी प्रकार से भिन्नता स्थापित रहता है जो कि जनसंख्या पर प्रभाव डालता है। इसी वजह से उनकी जो विकास की अवस्था है उसमें प्रभावित होकर के उनकी जो जनांकिकी संक्रमण है उसकी जो अवस्था है वो अलग अलग दिखाई होती है, अलग अलग दृश्य दिखाई देती है। सांस्कृतिक भिन्नता के कारण प्रदेशों में जनसंख्या की जन्म दरों में अंतर पाया जाता है और इसी प्रकार जन्म दर और मृत्यु दर में होने वाले कालिक परिवर्तन के फलस्वरूप जनांकिकी संक्रमण की विभिन्न अवस्थाएँ उत्पन्न हो जाती है, जो प्राय क्या होता है, समय के अनुसार या काल अनुसार होती है। और इन्हीं कारणों से वर्तमान संसार के विभिन्न देश में जनांकिकी संक्रमण की अलग अलग अवस्थाएँ हमें दिखाई देती है। अब हम देखते हैं त्रिवार्था महोदय के अनुसार जनांकिकी संक्रमण की अवस्थाएँ। तो उन्होंने जन्म दर और मृत्यु दर के पारस्परिक परिवर्तनशील संबंधों से उत्पन्न प्रतिरूपों के अनुसार जनांकिकी संक्रमण की पाँच अवस्थाएँ अपेक्षाकृत स्पष्ट की है, जिसमें से चार अवस्थाएँ जो है सर्वमान्य होती है, चार अवस्थाएँ जो है दिया हुआ है इन्होंने। पाँच इसमें कहा है, लेकिन केवल चार ही अवस्थाओं का वर्णन है। फर्स्ट है उच्च स्थायी अवस्था, जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर क्या होती है, दोनों उच्च होती है। फलस्वरूप क्या होता है, जनसंख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता है। फिर है प्रारंभिक वर्धमान अवस्था, या इसे द्वितीय अवस्था कहते हैं, जिसमें जन्म दर उच्च रहती है किंतु मृत्यु दर उसमें कमी होती है, ह्रास होती है। फिर नेक्स्ट है उत्तर वर्धमान अवस्था, जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर में ह्रास होता है और मृत्यु दर निम्न स्तर पर होती है, ये तीसरी अवस्था है। फिर जो चौथी अवस्था है वो है निम्न स्थायी अवस्था, जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों निम्न स्तर पर स्थिर होती है, ये चौथी अवस्था। और पांचवी अवस्था जो ये है त्रिवार्था महोदय के अनुसार ऋणात्मक जनसंख्या अवस्था, इसमें क्या होता है, जन्म दर मृत्यु दर से कम हो जाती है, ये कहा गया है। तो इस पांचवी अवस्था को ज़्यादातर सम्मिलित नहीं करते, लेकिन त्रिवार्था महोदय के अनुसार पांच अवस्थाएं हैं इसमें। उपरोक्त जनांकिकी संक्रमण की अवस्थाओं का निर्धारण जन्म दर और मृत्यु दर में परिवर्तन के आधार पर किया गया है। अब हम देखते हैं जनसंख्या वृद्धि के विचार से जनांकिकी संक्रमण की जो रूप है या अवस्थाएं हैं वो कौन-कौन से हैं। तो जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत की निम्नलिखित अवस्थाएं हैं। फर्स्ट क्या है, उच्च स्थायी अवस्था।
उच्च स्थायी अवस्था में क्या कहा है, इसका अध्ययन करते हैं। यह जनांकिकी संक्रमण की प्रथम अवस्था है जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों उच्च होती है और दोनों में अंतराल कम होने के परिणाम स्वरूप जनसंख्या लगभग स्थायी होती है। क्योंकि इसमें क्या है, जनसंख्या जो है वो उसमें मृत्यु दर और जन्म दर दोनों ही समान है, यानी कि उच्च है। और जनांकिकी विकास की इस प्रारंभिक अवस्था में जन्म दर पैंतीस हजार सॉरी जन्म दर जो है पैंतीस प्रति हजार में से अधिक तथा लगभग स्थिर होती है। फिर है प्रारंभिक वर्धमान अवस्था, ये द्वितीय अवस्था है। जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत की द्वितीय अवस्था। यह जनांकिकी संक्रमण की द्वितीय अवस्था है जिसमें जन्म दर उच्च और लगभग स्थायी रहती है, परंतु मृत्यु दर में ह्रास होती है, यानी कि कमी होने लगता है, जिससे कुल जनसंख्या में क्रमशः वृद्धि होती है, जी हाँ, जिसको हम जनसंख्या विस्फोटन वगैरह भी इसी में होता है। इस अवस्था में जन्म दर क्या होता है, पैंतीस प्रति हजार या इससे ऊपर चली जाती है, किंतु मृत्यु दर क्या रहता है, पच्चीस से पंद्रह प्रति हजार के मध्य पाई जाती है। और मृत्यु दर में ह्रास के लिए अनेक कारक उत्तरदायी होते हैं इस समय, जिसमें क्या होता है, पोषण, सफाई, स्वास्थ्य सुविधाएँ, सुविधाओं में सुधार, बीमारियों पर नियंत्रण और राजनीतिक स्थायित्व के कारण युद्धों में कमी आदि प्रमुख कारण है, जिसकी वजह से क्या होता है, जनसंख्या में जो मृत्यु दर है वो कमी हो जाता है और जनसंख्या वृद्धि दर उच्च हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जनसंख्या की तीव्र वृद्धि होती है, जिससे जनसंख्या विस्फोट वगैरह भी इसी में आता है। फिर है उत्तर वर्धमान अवस्था। जनांकिकी संक्रमण की तृतीय अवस्था में जन्म दर में भी ह्रास होने लगता है और मृत्यु दर में तीव्र ह्रास होने लगता है। यह निम्न स्तर तक आ जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, जनसंख्या वृद्धि दर पहले से कम हो जाती है और इस अवस्था में जन्म दर जो है बीस प्रति हजार से ऊपर होती है, किंतु मृत्यु दर पंद्रह प्रति हजार से कम रहता है। यानी कि इसमें क्या रहता है, जन्म दर और मृत्यु दर इसमें थोड़ा सा अंतर रहता है और ये कम होते जाता है। इस अवस्था में औद्योगिक और नगरीय समाज विकसित होता है, जिससे बच्चों के पालन पोषण, शिक्षा आदि पर बढ़ते भार से लोगों में परिवार नियोजन के प्रति जागरूकता वृद्धि होती है और ये विभिन्न प्रकार की कृत्रिम उपाय से परिवार को सीमित करने का प्रयास करते हैं, जिसके परिणामस्वरूप जन्म दर में कमी आती है। फिर है निम्न स्थायी अवस्था। यह जनांकिकी संक्रमण की चतुर्थ अवस्था है, जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों निम्न स्तर में पहुंच जाते हैं और स्थिर हो जाते हैं, जिससे क्या होता है, जनसंख्या स्थायी हो जाती है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, होता है तो थोड़ा बहुत, क्योंकि इसमें जनसंख्या में वृद्धि लगभग जागरूक हो जाया रहता है, यानी कि इसमें जो जनसंख्या होती है उनमें क्या हो जाया रहता है, जागरूकता आ गया रहता है। इस अवस्था में जन्म दर की तुलना में मृत्यु दर अधिक स्थिर होती है, यानी कि इसमें बच्चे की मृत्यु ज़्यादा नहीं होता और बच्चे के पालन पोषण, स्वास्थ्य, शिक्षा आदि पर बढ़ते खर्च तथा उच्च जीवन स्तर के प्रति सजग होने के कारण लोग कृत्रिम साधनों का प्रयोग भी करते हैं परिवार जो परिवार है उसको सीमित रखने के लिए या परिवार नियोजन के लिए, जिसमें जन्म दर नियंत्रित होता है और निम्न पाई जाती है। जहाँ पर एक चिकित्सकीय विज्ञान प्रौद्योगिकी के विकास होने इसमें महामारियों तथा बीमारियों पर नियंत्रण हो जाता है, वहीं दूसरी ओर उच्च स्तरीय पोषण की सुविधाएँ विद्यमान होती है। इसके प्रभाव में मृत्यु दर घट करके निम्न स्तर तक पहुंचकर स्थायी हो जाती है। इसीलिए इसमें क्या होता है, जनसंख्या जो है स्थित रहता है, स्थायी रहता है, स्थिर रहता है। फिर इस सिद्धांत का मूल्यांकन देखते हैं, उसकी समीक्षा देखते हैं। जनांकिकी संक्रमण मॉडल विश्व में जनसंख्या विकास के इतिहास का एक वृहद स्तरीय सामान्यीकरण प्रस्तुत करता है और इसके द्वारा क्या होता है, जो जनसंख्या परिवर्तन की विभिन्न अवस्थाएँ हैं उनका सामान्य विश्लेषण किया जाता है, जिसमें संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तर्क जो दिया है वो नीचे है। जनांकिकी संक्रमण मॉडल जो है पश्चात देश यानी कि पश्चिमी देशों की जनसंख्या विकास से संबंधित अनुभव पर आधारित है, जो जन्म दर और मृत्यु दर के निश्चित संबंध और उसमें उत्पन्न संक्रमण अवस्थाओं की व्याख्या करता है। और अल्प विकसित एवं विकासशील जो एशियाई देश है, अफ्रीका है, लैटिन अमेरिकी देश है, उनकी जनसंख्या विकास में यह संकल्पना अधिक सार्थक और उपयोगी नहीं है। यानी कि इसमें जो विकसित देश है उनके लिए ये जनांकिकी संक्रमण जो सिद्धांत है वो क्या है, उपयोगी है, लेकिन जो अल्प विकसित देश है और विकासशील देश है उनके लिए यह क्या है, उपयोगी नहीं है, ये कहा गया है, उचित नहीं है, ये कहा गया है। विश्व के विभिन्न देशों के विकास का घटनाक्रम निश्चित रूप से पाश्चात्य देशों के घटनाक्रम तथा अवधि से उल्लेखनीय रूप से भिन्न है। यानी कि जो पश्चिमी देश है या जो आपके यूरोपीय देश वगैरह है उनकी तुलना में जो विश्व के अन्य देश है उनकी जो घटनाक्रम है वो अलग है, इसी वजह से ये अनुकूल नहीं है, ये कहा गया है। अतः यह स्वाभाविक है कि यह मॉडल विश्व के सभी देशों के लिए समान रूप से उपयोगी नहीं हो सकता, ये इनकी समीक्षा है। फिर सेकेंड टॉपिक इसमें कहा गया है कि जनांकिकी संक्रमण की गति तथा अवधि विभिन्न देशों में एक समान नहीं पाई जाती, क्योंकि वहाँ की जो विकास की अवस्था है जनसंख्या की वो अलग-अलग से है और अलग-अलग विशेषता के आधार पर अलग-अलग प्रजनन क्षमता वगैरह है, इस वजह से। अतः यह मॉडल क्या है, जनसंख्या परिवर्तन का सामान्य मॉडल नहीं हो सकता, ये विशिष्ट मॉडल है जो विशिष्ट जनसंख्या पर लागू होता है। इसके बाद है जो विकासशील देशों में जनसंख्या की व्याख्या के लिए पाश्चात्य देशों के अनुभव पर आधारित मूल जनांकिकी संक्रमण मॉडल में उल्लेखनीय परिवर्तन आवश्यक है या उसकी आवश्यकता है, क्योंकि इसके आर्थिक, सामाजिक, प्रौद्योगिकी आदि के विकास की गति दिशा पाश्चात्य देशों से सर्वथा विभिन्न है, यानी कि जो अल्प विकसित देश है और विकासशील देश है उनके लिए एक अलग जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन होना चाहिए। उनके आर्थिक, सामाजिक, प्रौद्योगिकी विकास के दर के आधार पर, उनकी गति के आधार पर ये कहा गया है इसमें। फिर है द्वितीय विश्व के देशों में जनांकिकी संक्रमण काल का आरंभ बीसवीं शताब्दी के आरंभ में हुआ था और उनमें अधिकांश देशों ने जनसंख्या विस्फोट अवस्था का सामना किए बिना ही वर्ष 1940 तक तृतीय अवस्था में प्रवेश कर लिया। इस प्रकार इन देशों में भी यह सार्थक, यह मॉडल जो है वो सार्थक रूप से प्रयोजनीय नहीं है, यानी कि उनके लिए भी ये क्या है, उपयुक्त नहीं है, क्योंकि अवस्था है द्वितीय अवस्था जो माने गए हैं इसमें जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत है, उससे होकर गुजरा ही नहीं, डायरेक्ट तृतीय अवस्था में पहुंच गया और जनसंख्या स्थिर हो गया, तो ये उनके लिए भी उपयुक्त नहीं है। इसके बाद है प्रथम विश्व के देशों में प्रजनन स्तर विश्व के अन्य देशों के समान उच्च कभी भी नहीं था और उनका जो जनांकिकी परिवर्तन सामान्यतः वहाँ के सामाजिक, आर्थिक और प्रौद्योगिकी के विकास से संयुक्त रहा, किंतु द्वितीय एवं तृतीय विश्व के देशों के जनांकिकी विकास पर स्थानीय संस्कृति, जलवायु आदि का भी महत्वपूर्ण प्रभाव देखा गया। इसके बाद है उपरोक्त कमियों के होते हुए भी जनांकिकी संक्रमण सिद्धांत एक उपयोगी संकल्पना है जिसके आधार पर भूगोल वेत्ताओं ने विश्व के विभिन्न देशों की जनांकिकी संक्रमण की दशाओं का प्रदर्शन करके जनसंख्या विकास की क्षेत्रीय विभिन्नता का विश्लेषण किया है या कर सकते हैं। तो ये आज का क्वेश्चन है और कल के जो क्वेश्चन होगा उसमें हम देखेंगे जो जनांकिकी संक्रमण है उसका प्रादेशिक वितरण का अध्ययन करेंगे या प्रादेशिक अध्ययन करेंगे, जनांकिकी संक्रमण का प्रादेशिक स्वरूप का अध्ययन करेंगे, जिसमें आपकी ये जो प्रथम विश्व, द्वितीय विश्व और तृतीय विश्व जो शब्द आया है उन वो देश कौन कौन से हैं उनका जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।